Hi guys, welcome to you EnglishWithPramodKumar. प्यारे बच्चों, today we discuss about narration, specially interrogative sentence. प्यारे बच्चों, आज की क्लास में हम नरेशन पढ़ेंगे, यानी direct speech change into indirect speech. प्यारे बच्चों, इंट्रागेटिव सेंटेंस जो वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, चाहे हाई स्कूल का पेपर हो या फिर इंटरमीडिएट का पेपर हो या फिर आप कंपटीशन लेवल का कोई भी एग्जाम हो, एक दो क्वेश्चन पूछे जाते हैं। जिन बच्चों का इंट्रागेटिव सेंटेंस में डाउट्स है, सही से वो चेंज नहीं कर पाते हैं, तो एक क्लास देखने के बाद उनका डाउट्स क्लियर हो जाएगा। ओके प्यारे बच्चों, यदि क्लास आपको अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट आप लोग अवश्य करें। चलिए नरेशन देख लेते हैं। प्यारे बच्चों, ये चैनल है, इसको सब्सक्राइब करें। प्यारे बच्चों, इंट्रोगेटिव सेंटेंस, प्रश्नवाचक वाक्य, रूल्स, रूल्स देख लेते हैं। कोई भी सेंटेंस को बनाने से पूर्व हम लोगों को रूल्स आने चाहिए। यदि रूल नहीं पता है तो कोई भी सेंटेंस जो डायरेक्ट का इनडायरेक्ट में हम चेंज नहीं कर सकते। चलिए, रूल्स इज वेरी इंपॉर्टेंट, ध्यान दीजिए। इंटरोगेटिव सेंटेंस में क्या होगा कि क्वेश्चन के लास्ट में क्वेश्चन मार्क अवश्य लगा होगा। क्या लगा होगा? क्वेश्चन मार्क लगा होगा। रूल में आप लोगों को ध्यान देना है, रिपोर्टिंग वर्ब सेट, ध्यान दीजिए, मैंने हाईलाइट कर दिया है, आप लोग लेक्चर को सुनिए, नोट करिए। रिपोर्टिंग वर्ब सेड को आस्केड या इंक्वायर्ड में बदला जाता है। रूल फर्स्ट क्या कह रहा है कि रिपोर्टिंग वर्ब सेड को आस्केड या इंक्वायर्ड में बदला जाता है। ओके, ये रिपोर्टिंग वर्ब जो सेड है, सेड को रिप्लेस कर देंगे आस्केड में या फिर इंक्वायरेड में। प्यारे बच्चों, रूल सेकेंड, कंजंक्शन इफ या वेदर का प्रयोग किया जाता है। कंजक्शन इफ या वेदर का प्रयोग किया जाता है। ओके, कहाँ पर? इन प्लेस ऑफ कामा और इन्वर्टेड कामा के स्थान पर, कामा और इन्वर्टेड कामा के स्थान पर। ओके, कंजक्शन इफ या वेदर का प्रयोग किया जाता है। रूल थर्ड रूल देखते हैं। यदि reported speech question word how, why, where, when, whom, who से प्रारंभ होती है तो कंजक्शन इफ या वेदर का प्रयोग नहीं किया जाता है। ध्यान दीजिए, अगर रिपोर्टेड स्पीच, यदि रिपोर्टेड स्पीच क्वेश्चन वर्ड से प्रारंभ है, how, why, where, when, whom, who से प्रारंभ होती है तो कंजक्शन इफ या वेदर का प्रयोग नहीं किया जाता है, बल्कि आए हुए क्वेश्चन वर्ड को, जो क्वेश्चन वर्ड आता है सेंटेंस में, उसी क्वेश्चन वर्ड को कंजक्शन के रूप में लिखा जाता है, बल्कि आए हुए उसी क्वेश्चन वर्ड को कंजक्शन के रूप में लिखा जाता है। प्यारे बच्चों, बात समझ में आई? नेक्स्ट रूल, यदि रिपोर्टेड स्पीच, सॉरी, यदि रिपोर्टिंग वर्ब में कोई ऑब्जेक्ट नहीं दिया होता है, यदि रिपोर्टिंग वर्ब में कोई ऑब्जेक्ट नहीं दिया होता है तो इनडायरेक्ट में बदलने पर him, her, them, him, her, them, इनमें से किसी एक को मान लिया जाता है। यदि रिपोर्टिंग वर्ब में कोई ऑब्जेक्ट नहीं है तो चाहे आप हिम मान लें या फिर आप हर मान लें या फिर आप देम मान लें, कोई एक आपको ऑब्जेक्ट मानना पड़ेगा। ओके, क्या क्या रूल हमने देखा, एक बार रिवाइज कर लेते हैं, फिर एक्सरसाइज करते हैं। प्यारे बच्चों, रिपोर्टिंग वर्ब सेट को आस्केड या इंक्वायर्ड में बदला जाता है। रिपोर्टिंग वर्ब सेट को आस्केड या इंक्वायर्ड में बदलेंगे। ओके, कंजक्शन इफ या वेदर का यूज किया जाएगा। कंजक्शन इफ या वेदर का यूज किया जाएगा। नेक्स्ट, यदि reported speech question word how, why, where, when, whom, who etcetera से प्रारंभ होती है तो कंजक्शन इफ या वेदर का प्रयोग नहीं किया जाता है, बल्कि आए हुए क्वेश्चन वर्ड को कंजक्शन के रूप में लिखा जाता है। ओके, थर्ड रूल क्या कह रहा है? यदि रिपोर्टिंग वर्ब में कोई ऑब्जेक्ट नहीं होता है, यदि रिपोर्टिंग वर्ब में कोई ऑब्जेक्ट नहीं होता है तो इनडायरेक्ट में बदलने पर उसे हिम, हर, देम, यानी चाहे आप हिम मान लें या फिर आप हर मान लें या फिर आप देम मान लें, कोई एक ऑब्जेक्ट आपको मानना पड़ेगा। ओके, समझ में आया? प्यारे बच्चों, प्रोनाउंस देख लेते हैं। प्रोनाउंस टेबल, प्रोनाउंस टेबल, इस कोड को हम लोग ध्यान रखेंगे। जो लिखा है सन बटा एक सौ तेईस, क्या लिखा है? सन बटा एक सौ तेईस। इसका मतलब यह है कि यस, यस, यस बोलें तो सब्जेक्ट, यस क्या हो जाएगा? सब्जेक्ट। ओ क्या हो जाएगा? ऑब्जेक्ट। ओके, एन क्या हो जाएगा? नो चेंज। क्या हो जाएगा? नो चेंज। प्यारे बच्चों ध्यान देना है कि जो फर्स्ट पर्सन होता है सब्जेक्ट के अनुसार बदला जाता है रिपोर्टिंग वर्ब के सब्जेक्ट के अनुसार। फर्स्ट पर्सन जो होगा रिपोर्टिंग वर्ब के सब्जेक्ट के अनुसार बदले जाएँगे। सेकंड पर्सन जो होंगे रिपोर्टिंग वर्ब के ऑब्जेक्ट के अनुसार बदले जाएँगे। थर्ड पर्सन जो होते हैं वो नो चेंज होते हैं। ओके प्यारे बच्चों ध्यान दीजिए, ये इसको आप लोग नोट कर लें। प्रोनाउंस टेबल मैंने लगा दी है। चलिए प्यारे बच्चों ध्यान देते हैं। फर्स्ट पर्सन कौन कौन से होते हैं? फर्स्ट पर्सन जो होते हैं I, me, my, we, us, our. Okay, we, us, our. ये जो चेंज होंगे रिपोर्टिंग वर्ब के सब्जेक्ट के अनुसार। तो क्या लिखा? सन बटा एक सौ तेईस। फर्स्ट पर्सन जो चेंज होगा रिपोर्टिंग वर्ब के सब्जेक्ट के अनुसार। सेकंड पर्सन कौन सा होता है? You, you, your. ये चेंज होंगे रिपोर्टिंग वर्ब के ऑब्जेक्ट के अनुसार, रिपोर्टिंग वर्ब के ऑब्जेक्ट के अनुसार। Third person no change, third person no change. प्यारे बच्चों, आपको फर्स्ट पर्सन सेकंड पर्सन ध्यान रखना है, यही चेंज होते हैं। थर्ड पर्सन में कोई चेंज नहीं होता है या कोई बदलाव नहीं किया जाता है। चलिए बात समझ में आई। सन बटा एक सौ तेईस, first person, first person subject के अनुसार, सेकंड पर्सन ऑब्जेक्ट के अनुसार, third person no change. Okay, चलिए एक्सरसाइज की तरफ बढ़ते हैं। प्यारे बच्चों ध्यान देना, इंट्रागेटिव सेंटेंस होगा तो लास्ट में क्वेश्चन मार्क अवश्य लगा होगा। क्या लगा होगा? क्वेश्चन मार्क लगा होगा इंट्रागेटिव में। He said to me are you ready, he said to me are you ready. प्यारे बच्चों ये सेंटेंस जो कॉमा से बाहर है इसको बोलेंगे रिपोर्टिंग वर्ब। क्या बोलेंगे? रिपोर्टिंग वर्ब। जो कॉमा के अंदर बंद है इसको क्या बोलेंगे? रिपोर्टेड स्पीच। क्या बोलेंगे? Reported speech. डायरेक्ट स्पीच का वह सेंटेंस जो कॉमा से बाहर होता है रिपोर्टिंग वर्ब कहलाता है, और वो सेंटेंस जो कॉमा के अंदर क्लॉज होता है, कॉमा में क्लॉज होता है, बंद होता है, उसको रिपोर्टेड स्पीच बोलते हैं। ओके, तो यहीं पर रूल अप्लाई होगा। ये रिपोर्टिंग वर्ब है सन बटा एक सौ तेईस, याद रखना है, सन बटा एक सौ तेईस। फर्स्ट पर्सन सब्जेक्ट के अनुसार, सेकंड पर्सन ऑब्जेक्ट के अनुसार, third person no change. Okay, चलिए बनाते हैं। ही सेड टू मी, ये डायरेक्ट है। कौन सा सेंटेंस है ये? डायरेक्ट है। हम लोग बनाएंगे इनडायरेक्ट। क्या बनाएंगे? इनडायरेक्ट बनाइए तो क्या हो जाएगा? ही, ओके, सेड का हो जाएगा आस्केड। यदि इंट्रागेटिव सेंटेंस है तो सेड की जगह क्या लिखेंगे? आस्केड। क्या लिखेंगे? आस्केड। ओके, उसके बाद मी ऑब्जेक्ट, ये टू हट जाएगा प्यारे बच्चों। ही आस्केड मी। प्यारे बच्चों ध्यान देना है, यदि रिपोर्टेड स्पीच हेल्पिंग वर्ब या मॉडल वर्ब से स्टार्ट है, हेल्पिंग वर्ब या मॉडल वर्ब से स्टार्ट है तो कंजक्शन इफ या वेदर लगेगा। और बच्चों ध्यान रखना है, यदि सेंटेंस यस या नो पर आधारित है या सेंटेंस का सेंस मिल, मिल रहा है यस या नो, तो आप कंजक्शन वेदर भी यूज कर सकते हैं। ओके, तो यहाँ पर क्या यूज हम कर देंगे? वेदर।
ओके, चाहे आप वेदर लगा दें और चाहे फिर क्या कर दें इफ. ओके, इन कंजक्शन में से कोई एक कंजक्शन आप यूज करेंगे तो क्या होगा, ही आस्केड मी वेदर या इफ. ओके, अब ये जो यू आपका सेकंड पर्सन आ गया, ध्यान रखिए सन बटा एक सौ तेईस, सन बटा एक सौ तेईस ध्यान रखना है। ये जो यू आ गया, यू, ये यू आपका सेकंड पर्सन है। सेकंड पर्सन क्या कह रहा है, ऑब्जेक्ट, यानी दो के सामने क्या है, ओ बना है, तो ओ मीन्स ऑब्जेक्ट। और सेकंड पर्सन होता कौन कौन सा है, यू, यू, योर। ओके, तो यहाँ पर यू चेंज करेंगे हम मी के अनुसार। किसके अनुसार चेंज करेंगे, मी के अनुसार। तो मी का सब्जेक्ट क्या हो जाएगा, आई। क्या हो जाएगा, I. Friends, present indefinite tense past indefinite tense में चेंज होता है और present continuous tense change into past continuous. तो प्यारे बच्चों यहाँ पर आर का क्या हो जाएगा, वाज। क्या हो जाएगा, वाज, वाज। फिर रेडी। चलिए बन गया, क्या सेंटेंस बन गया, ही आस्केड मी वेदर या if I was ready, I was ready. Okay, समझ में आया। नेक्स्ट चलिए दूसरे सेंटेंस में हम लोग देख लेते हैं। सेंटेंस लिखा, they said have you not completed your homework. चलिए प्यारे बच्चों, इंपॉर्टेंट सेंटेंस हैं, एग्जाम में इंट्रागेटिव सेंटेंस ही ज़्यादातर पूछा जाता है, आप लोगों को ध्यान देना है। यदि आप हाई स्कूल या इंटरमीडिएट का पेपर देने जा रहे हैं तो एक बार इस लेक्चर को देख करके जाइएगा, आपका दो नंबर पक्का हो जाएगा। यदि इंट्रागेटिव सेंटेंस पूछा जाएगा, यदि आप लेक्चर को देखते हैं तो दो नंबर का आप सेंटेंस करके आएंगे। चलिए क्या लिखा, he said have you not completed your homework. Change कर लेते हैं, चेंज इनटू इनडायरेक्ट, क्या हो जाएगा, दे। ओके, सेड का क्या हो जाएगा, आस्केड। क्या हो जाएगा, आस्केड। प्यारे बच्चों ध्यान देना है, यहाँ पर कोई ऑब्जेक्ट नहीं है। जब ऑब्जेक्ट नहीं होगा, इंट्रागेटिव सेंटेंस है, तो ऑब्जेक्ट आपको मानना पड़ेगा। चाहे आप हर मान लें, चाहे आप हिम मान लें, या फिर आप देम मान लें। ओके, कोई ऑब्जेक्ट आपको मानना ही पड़ेगा। तो यहाँ पर क्या कर, मान लीजिए, मान लीजिए मैंने मान लिया यहाँ पर हर, जो आपको अच्छा लगे वो आप यहाँ पर ऑब्जेक्ट लिख लीजिए, हिम, हर, देम में से, इनमें से कोई एक ऑब्जेक्ट आप लिख लीजिए। फिर हमने क्या कहा, यदि रिपोर्टेड स्पीच हेल्पिंग वर्ब से या मॉडल वर्ब से स्टार्ट है तो इफ़ या वेदर यूज करेंगे। तो हम क्या यहाँ पर क्या यूज कर देंगे? इफ़। क्या लगा देंगे? इफ़। ओके, अब यू बदलेंगे ऑब्जेक्ट के अनुसार। ऑब्जेक्ट यहाँ तो है नहीं, लेकिन यहाँ पर मैंने ऑब्जेक्ट मान रखा है हर। ओके, यहाँ पर मैंने ऑब्जेक्ट मान रखा है हर, तो यहाँ पर हर का सब्जेक्ट क्या हो जाएगा? हर तो ऑब्जेक्टिव केस है ना, तो इसका सब्जेक्ट क्या हो जाएगा? सी। क्या हो जाएगा? सी। ओके, और हैव यानी प्रेजेंट परफेक्ट टेंस चेंज हो जाएगा पास्ट परफेक्ट में। हैज हैव का हो जाता है हैड, हैज हैव का क्या हो जाता है? हैड। ओके, उसके बाद not, not completed. Okay, completed. Your, your change करेंगे हर के अनुसार, क्योंकि ये भी तो you, your, you, she, her, her, यानी यू का क्या है? पजेसिव एडजेक्टिव है, तो सी का पजेसिव एडजेक्टिव हर ही होता है, तो हम क्या यूज कर देंगे? हर। क्या यूज कर देंगे? Her. Okay, homework, her home work. प्यारे बच्चों ध्यान देना है, जब सेंटेंस हम डायरेक्ट से इनडायरेक्ट में चेंज कर लेंगे तब आपको क्वेश्चन मार्क का यूज नहीं करना है, तब आपको क्वेश्चन मार्क का यूज नहीं करना है, तब ये क्वेश्चन मार्क जो लगा है इसका प्रयोग नहीं किया जाएगा। क्या सेंटेंस बन गया? They asked her if she had not completed her homework. Okay, समझ में आई बात? वेरी गुड। नेक्स्ट, चलिए एक्सरसाइज, जो जो एक्सरसाइज हम करते जाएँगे आपका डाउट्स क्लियर होता जाएगा। ध्यान दीजिए। The principal said to the clerk, have you sent my letter. चलिए चेंज इनटू इनडायरेक्ट स्पीच, तो क्या हो जाएगा? The principal, the principal asked. Okay, the principal asked the clerk. प्यारे बच्चों यहाँ पर ऑब्जेक्ट क्लर्क दिया गया है, तो आपको ऑब्जेक्ट मानने की कोई जरूरत नहीं है। The principal asked the clerk. Okay, conjunction क्या यूज करेंगे? इफ। क्या यूज करेंगे? इफ। ध्यान देना है, यदि रिपोर्टेड स्पीच हेल्पिंग वर्ब, क्या याद रखना है? हेल्पिंग वर्ब या फिर मॉडल वर्ब, हेल्पिंग वर्ब या मॉडल वर्ब से स्टार्ट है तो कंजक्शन इफ या वेदर का प्रयोग किया जाएगा। इसमें कंजक्शन दैट का प्रयोग नहीं किया जाता है। ओके, इफ लगा लिया। अब हम क्या करेंगे, ये यू, यू को चेंज करेंगे क्लर्क के अनुसार, क्योंकि सन बटा एक सौ तेईस का फार्मूला आप लोगों को याद है। सन बटा एक सौ तेईस फर्स्ट पर्सन सब्जेक्ट के अनुसार, सेकंड पर्सन ऑब्जेक्ट के अनुसार, थर्ड पर्सन नो चेंज। तो you change करेंगे क्लर्क के अनुसार, तो हम क्या कर देंगे, ही, क्या कर देंगे भैया, ही। हैव का हो जाएगा हैड, हैव का क्या हो जाएगा, हैड, यानी हैज हैव किसमें चेंज हो जाएगा, हैड में। प्रेजेंट परफेक्ट टेंस चेंज होगा पास्ट परफेक्ट टेंस में, तो हैज हैव का क्या हो जाएगा, हैड। उसके बाद sent, okay sent. My change, my आपका फर्स्ट पर्सन आ गया, आई माई मी, याद करिए फर्स्ट पर्सन कौन कौन से हैं, I my me we our us. तो माई चेंज करेंगे प्रिंसिपल के अनुसार, किसके अनुसार, प्रिंसिपल के अनुसार। ये माई चेंज किया जाएगा प्रिंसिपल के अनुसार। ओके, तो ही का पॉजेसिव एडजेक्टिव क्या लगाएँगे, हिज, क्या लगाएँगे, हिज लेटर। ओके, फिर यहाँ पर प्यारे बच्चों फुल स्टॉप का यूज किया जाएगा, ना कि क्वेश्चन मार्क का। यदि आप क्वेश्चन मार्क लगा देते हैं तो सेंटेंस आपका रॉन्ग हो जाएगा। आपको क्वेश्चन मार्क यूज करने की कोई ज़रूरत नहीं है। समझ में आ रहा है बच्चों? बस आप लेक्चर को देखते जाइए। Next, she said what are you doing here, she said what are you doing here. चलिए change into indirect speech, change into indirect speech. तो जैसा कि रूल वन क्या कह रहा है, रिपोर्टिंग वर्ब सेड को आस्केड या इनक्वायर्ड में चेंज करेंगे, तो चेंज कर लीजिए। कंजक्शन इफ या वेदर यूज करेंगे तो हो जाएगा she asked, she asked. Object नहीं है तो यहाँ पर ऑब्जेक्ट हम हिम मान लेंगे, या ऑब्जेक्ट नहीं होगा तो चाहे आप हर मान लीजिए, चाहे आप हिम मान लीजिए, या फिर चाहे आप देम मान लीजिए। ओके, ऑब्जेक्ट हर मानिए, चाहे हिम मानिए, चाहे देम मानिए। शी आस्केड हिम। उसके बाद आपको ध्यान देना है, यदि रिपोर्टेड स्पीच, रूल याद करिए जो मैंने भी करवाया, यदि रिपोर्टेड स्पीच क्वेश्चन वर्ड से स्टार्ट है, क्वेश्चन वर्ड आप जानते हैं, what, how, where, when, why, यदि इन सबसे सेंटेंस स्टार्ट है रिपोर्टेड स्पीच तो इफ़ या वेदर का यूज नहीं किया जाएगा, बल्कि जो क्वेश्चन वर्ड आएगा उसी क्वेश्चन वर्ड को कंजक्शन की जगह पर हम यूज करेंगे। ओके, ध्यान रखना है, स्मॉल लेटर में लिखा जाएगा। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, इफ़ वेदर नहीं लगाएँगे, इसी वाट को स्मॉल में लिख देंगे। ओके, वाट ध्यान रखना है प्यारे बच्चों, जब कंजक्शन, जब क्वेश्चन वर्ड कंजक्शन का काम करता है तो क्वेश्चन वर्ड के बाद डायरेक्ट सब्जेक्ट सब्जेक्ट यानी नाउन या प्रोनाउन आता है। अब यू चेंज करेंगे हिम के अनुसार, क्योंकि हमने ऑब्जेक्ट हिम माना है ना, तो यू को चेंज करेंगे हिम के अनुसार, तो हम यूज करेंगे ही। क्या यूज करेंगे? He. Okay, present continuous tense का हो जाएगा पास्ट कंटिन्यूअस टेंस, तो इज एम आर का हो जाता है वाज वियर। फ्रेंड्स, आप लोग यदि कहेंगे तो हेल्पिंग वर्ब पर भी मैं एक वीडियो बना दूँगा। Was, he was doing, he was doing. Here का फ्रेंड्स क्या हो जाएगा? दियर। हियर का क्या हो जाता है? दियर। नाउ का क्या हो जाएगा? देन. नाउ का क्या हो जाएगा? देन. सेंटेंस क्या बन गया? She asked him what he was doing there then. Okay प्यारे बच्चों, नोट करते रहिए। टाइपिंग से अच्छा है कि मैं आप लोगों को बना करके दिखा रहा हूं। आप लोग बताइएगा टाइपिंग अच्छा रहेगा कि यही ठीक रहेगा, कमेंट करके आप लोग बताइएगा। The boy said to me where are you going today. The boy said to me where are you going today. कुछ बच्चे पूछने लगते हैं कि सर जी हम कैसे पता करेंगे कि इंट्रागेटिव है, तो कुछ पता करने की ज़रूरत नहीं है, बस आपको सेंटेंस को देखना है। सेंटेंस के लास्ट में आपको ये क्वेश्चन वर्ड अवश्य मिलेगा। यदि क्वेश्चन वर्ड मिल रहा है, sorry question mark, question word नहीं, क्वेश्चन मार्क यदि मिल रहा है तो इंट्रागेटिव सेंटेंस होता है। चलिए चेंज इनटू इनडायरेक्ट स्पीच, ये डायरेक्ट है, आप लोग क्या बनाएँगे? इनडायरेक्ट। चलिए भाई इनडायरेक्ट बनाइए, तो क्या हो जाएगा? The boys, the boys, okay एक मिनट, द बॉयज सेड को चेंज कर देंगे आस्केड में। किसमें चेंज कर देंगे? आस्केड में। फ्रेंड्स यहाँ पर ए है, एक मिनट, The boys asked, okay, यहाँ पर ऑब्जेक्ट मी दिया गया है तो ऑब्जेक्ट मानने की कोई ज़रूरत नहीं है, कोई आवश्यकता नहीं है। यहाँ पर जो मी है ऑब्जेक्ट मी ही रहेगा। प्यारे बच्चों ध्यान देना है, क्वेश्चन वर्ड से सेंटेंस स्टार्ट है रिपोर्टेड स्पीच। ध्यान दीजिए, सेंटेंस के जिस पार्ट में सेट वगैरह लगा रहता है, यानी जो कॉमा से बाहर रहता है उसको बोलते हैं रिपोर्टिंग वर्ब। क्या बोलते हैं? रिपोर्टिंग वर्ब। जो कॉमा के अंदर सेंटेंस क्लोज रहता है उसको बोलते हैं रिपोर्टेड स्पीच। क्या बोलते हैं? रिपोर्टेड स्पीच। अब यहाँ पर क्वेश्चन वर्ड को कंजक्शन के रूप में हम यूज करेंगे, तो वेयर यानी डब्ल्यू को स्मॉल लिखेंगे, वेयर, वेयर के बाद क्या लिखेंगे? यू, यू चेंज करेंगे किसके अनुसार? मी के अनुसार। ओके, क्योंकि यू यहाँ पर ऑब्जेक्ट है, ऑब्जेक्ट चेंज किया जाता है सेकंड, यानी सेकंड पर्सन जो चेंज होता है वो रिपोर्टिंग वर्ब के ऑब्जेक्ट के अनुसार चेंज होता है। तो मी के अनुसार यू को चेंज करेंगे तो हो जाएगा आई। क्या हो जाएगा? आई। और आई के साथ यूज करेंगे was, I was going. Okay, going. Today का क्या हो जाएगा प्यारे बच्चों? दैट डे। क्या हो जाएगा? दैट डे। टुडे को किसमें चेंज करेंगे? दैट डे में। समझ में आ रहा है? The boys asked me where I was going that day. Next, Neha said do you eat the fruits. Neha said do you eat the fruits. चलिए change into indirect speech. Neha asked, object यहाँ पर हम देम यूज कर लेंगे। क्या यूज कर लेंगे? देम। जो आपको अच्छा लगे वो मान सकते हैं, हिम, हर, देम में से any one. Neha asked them. Okay, फिर उसके बाद हेल्पिंग वर्ब से रिपोर्टेड स्पीच प्रारंभ है तो इफ यूज करेंगे। क्या यूज करेंगे? इफ। प्यारे बच्चों यू सेकंड पर्सन है, किसके अनुसार? ऑब्जेक्ट के अनुसार। तो देम का सब्जेक्ट क्या हो जाएगा? They. Okay, they. Friend, present indefinite tense change हो जाएगा पास्ट इंडेफिनिट टेंस में। तो पास्ट इंडेफिनिट टेंस में क्या होता है? मेन वर्ब की सेकेंड फॉर्म यूज की जाती है, मेन वर्ब की सेकेंड फॉर्म। तो ईट का सेकेंड फॉर्म क्या हो जाएगा? Ate. Okay, the fruits.
ओके, चलिए क्या बन गया? Neha asked them if they ate the fruits. समझ में आ रहा है? Next, they said to me, they said to me whom did you want yesterday. चलिए change into indirect speech. Friends क्या हो जाएगा? They asked, they asked. Object क्या है? मी, तो ऑब्जेक्ट हो जाएगा मी। प्यारे बच्चों यहाँ पर क्वेश्चन वर्ड आया है तो हुम आया है तो हुम को यूज करेंगे। ओके, उसके बाद ये यू, यू को चेंज करेंगे मी के अनुसार तो क्या हो जाएगा? आई। क्या हो जाएगा? आई। फ्रेंड्स ध्यान रखना है, पास्ट इंडेफिनिट टेंस चेंज होता है पास्ट परफेक्ट टेंस में। पास्ट परफेक्ट टेंस की हेल्पिंग वर्ब क्या होती है? हैड। क्या होती है? हैड। वर्ब की थर्ड फॉर्म, तो वांट का क्या हो जाएगा? वांटेड, वांटेड। यस्टरडे का क्या हो जाएगा? The day before, the day before. The day before आप यूज कर सकते हैं या फिर the previous day, the, the previous day. Okay, yesterday का क्या हो जाएगा? द डे बिफोर या फिर द प्रीवियस डे। ओके प्यारे बच्चों, they asked me whom I had want, wanted the day before या फिर द प्रीवियस डे। नेक्स्ट प्यारे बच्चों, राइटिंग को मेंशन नहीं करना है, आप समझते जाइए, आपको समझना इंपॉर्टेंट है ना कि writing. Okay, the wolf said to the lamb why are you making the water dirty. यानी भेड़िए ने लैम से कहा, मेमने से कहा कि आप पानी गंदा क्यों कर रहे हैं। चलिए चेंज इनटू इनडायरेक्ट स्पीच, तो क्या हो जाएगा? The wolf, the wolf The wolf asked, the wolf asked the lamb, the wolf asked the lamb. Question word से सेंटेंस प्रारंभ है तो कंजक्शन का काम करेगा व्हाई। ओके, व्हाई हो गया। अब क्या करेंगे, इस यू को चेंज करेंगे लैम्ब के अनुसार। प्यारे बच्चों, पुरुष के लिए हम ही शी प्रोनाउंस यूज कर देते हैं, लेकिन जानवर के लिए, एनिमल के लिए हम इट यूज करेंगे। तो लैम्ब के लिए हम क्या लगाएँगे, इट, इट। ओके, उसके बाद आर का हो जाएगा वाज मेकिंग द वाटर डर्टी। प्यारे बच्चों, अगर आपको किसी बुक में यहाँ इट की जगह पर ही भी लिखा मिल रहा है तो वो भी सेंटेंस सही होगा। ओके, लेकिन सेंस के अनुसार यहाँ पर हम इट ही उचित माना जाएगा। तो क्या हो गया, the wolf asked the lamb why it was या he was making the water dirty. बात समझ में आई? नेक्स्ट क्या क्या रूल हैं ध्यान दीजिए। रिपोर्टिंग वर्ब सेट का आस्केड या इंक्वायरेड, कामा इन्वर्टेड कामा की जगह पर इफ या वेदर या क्वेश्चन वर्ड आया तो क्वेश्चन वर्ड ही लिखा जाएगा। Okay, change into indirect speech, they asked me, who से सेंटेंस प्रारंभ है तो कंजक्शन का काम करेगा हु, हु। उसके बाद यू को चेंज करेंगे मी के अनुसार तो क्या हो जाएगा आई, आर का हो जाएगा was, who I was, are का क्या हो जाएगा was. They asked me who I was. Okay, they asked me who I was. बात समझ में आ रही है? नेक्स्ट चलिए प्यारे बच्चों, next, he said to me do you know my home. Change into indirect speech तो क्या हो जाएगा ही asked me. Okay प्यारे बच्चों ध्यान देना है, यहाँ पर हेल्पिंग वर्ब से सेंटेंस प्रारंभ है रिपोर्टेड स्पीच। ध्यान दीजिए, यदि रिपोर्टेड स्पीच हेल्पिंग वर्ब या मॉडल वर्ब से स्टार्ट है तो कंजक्शन इफ या वेदर यूज करेंगे। तो हमने क्या यहाँ पर यूज कर दिया, इफ। उसके बाद यू को चेंज करेंगे मी के अनुसार तो क्या हो जाएगा, आई। प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस हो जाएगा पास्ट इंडेफिनिट टेंस, तो नो का सेकेंड फॉर्म हो जाएगा knew, K N E W. My change करेंगे, माई आपका फर्स्ट है, माई को चेंज किया जाएगा ही के अनुसार, तो क्या हो जाएगा, हिज। क्या हो जाएगा, his home. Okay, his home. बात समझ में आ रही है? He asked me if I knew his name. Next, Kiran said to Neha, will you go to city tomorrow? Kiran said to Neha, will you go to city tomorrow? चलिए change into indirect speech. Kiran asked Neha, Kiran asked Neha. Modal verb से सेंटेंस प्रारंभ है तो इफ यूज करेंगे। इफ यू को चेंज करेंगे नेहा के अनुसार तो हो जाएगा सी। क्या प्रोनाउंस यूज करेंगे, सी। प्यारे बच्चों अगर नेहा की जगह पर मुकेश होता तो प्रोनाउंस ही हो जाता, यहाँ पर सी यूज करेंगे नेहा के अनुसार। बिल का क्या हो जाएगा, वुड। बिल का क्या हो जाएगा, would. Go to city, okay, go to city. Tomorrow को हो जाएगा the next day, the next day. Okay, Kiran ask Neha if she would go to city the next day. Next, प्यारे बच्चों कुछ मॉडल वर्ब है, ध्यान दीजिए। जैसे बिल, बिल का हो जाता है वुड। कैन, कैन चेंज हो जाता है कुड में। शैल, शैल चेंज होता है शुड में। ओके, मे, मे चेंज होता है माइट में। ओके, चलिए नेक्स्ट।
I said to you who are you, I said to you who are you. चलिए चेंज इनटू इनडायरेक्ट स्पीच, तो क्या हो जाएगा? I asked you, I asked you. Question word से सेंटेंस प्रारंभ है तो कंजक्शन का काम कौन करेगा? क्वेश्चन वर्ड। तो क्या हो जाएगा? हु। ओके, यू चेंज करेंगे यू में तो यू का यू रहेगा। ओके, लेकिन आर का हो जाएगा where. I asked you who you were. Next चलिए, Sandeep said where you going to Lucknow in this time yesterday. Change into indirect speech, तो क्या हो जाएगा? संदीप। क्या हो जाएगा? संदीप। एक मिनट प्यारे बच्चों, संदीप सेड का हो जाएगा आस्केड। ओके, फिर ऑब्जेक्ट यहाँ पर हम हर यूज कर लेंगे। याद रखिए हिम हर देम कोई एक आप यूज कर सकते हैं। यू को चेंज करेंगे। अब प्यारे बच्चों यहाँ पर हेल्पिंग वर्ब से सेंटेंस प्रारंभ है तो कंजक्शन इफ यूज करेंगे। यू चेंज करेंगे हर के अनुसार तो क्या लगा देंगे? सी। ओके प्यारे बच्चों, वेयर यानी was were present perfect sorry past continuous tense change हो जाएगा पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस में, तो वाज वेयर का हो जाएगा हैड बीन। क्या हो जाएगा? Had been going to Lucknow. Okay, in this का क्या हो जाएगा? दैट टाइम। टुमारो का हो जाएगा द नेक्स्ट डे। क्या हो जाएगा? द नेक्स्ट डे। ओके, यहाँ लिख दें द नेक्स्ट डे।
टुमारो का क्या हो जाएगा? द नेक्स्ट डे। तो क्या हो गया? Sandeep asked her if she had been going to Lucknow in that time tomorrow. Tomorrow नहीं फ्रेंड, यस्टरडे है। एक मिनट फ्रेंड्स, टुमारो नहीं, यहाँ पर यस्टरडे है। क्या है? यस्टरडे। एक मिनट, क्या हो जाएगा? Sandeep asked her if she had been going to Lucknow in this का हो जाएगा दैट टाइम, यस्टरडे का the day before. Sandeep asked her if she had been, यानी वाज वेयर का क्या हो जाएगा? Had been. Past continuous tense change हो जाएगा पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस में, तो वाज वेयर का had been, was were change हो जाएगा हैड बीन में। Going to Lucknow in that time the day before. Next प्यारे बच्चों, I said to the girls can you solve this question, change into indirect speech. तो आई आस्केड द गर्ल्स, गर्ल्स यहाँ पर ऑब्जेक्ट है, मॉडल वर्ब से सेंटेंस प्रारंभ है तो इफ यूज करेंगे। ओके, यू चेंज करेंगे गर्ल के अनुसार, तो क्या हो जाएगा? दे। गर्ल ज्यादा है, प्लूरल है, तो प्लूरल के लिए क्या यूज करेंगे? दे। प्लूरल के लिए दे। कैन का क्या हो जाएगा? अभी मैंने आपको बताया था, कैन का could. Solve, this friends change हो जाएगा दैट में, फिर question. Okay, I asked the girls if they could solve that question. समझ में आ रहा है? नेक्स्ट प्यारे बच्चों, लास्ट क्वेश्चन है। They said to me What are you doing in these days, change into indirect speech. प्यारे बच्चों ध्यान दीजिए, ये जो सेंटेंस है यानी वो सेंटेंस डायरेक्ट स्पीच का वह सेंटेंस जो कॉमा से बाहर होता है उसको बोलते हैं रिपोर्टिंग वर्ब। क्या बोलते हैं? रिपोर्टिंग वर्ब। ओके, वो सेंटेंस डायरेक्ट स्पीच का जो कॉमा के अंदर बंद हो, ध्यान दीजिए, देखिए यहाँ से कॉमा स्टार्ट है, यहाँ से बंद है, तो ये सेंटेंस हमारा हो जाएगा रिपोर्टेड स्पीच। ओके, चलिए चेंज इनटू इनडायरेक्ट स्पीच, तो क्या हो जाएगा? दे सेड का हो जाएगा आस्केड मी। यहाँ पर ऑब्जेक्ट है, यदि ऑब्जेक्ट ना होता तो चाहे आप हर यूज करते, चाहे आप हिम यूज करते, या चाहे आप देम यूज करते। कब? ऑब्जेक्ट ना होने की कंडीशन में। फ्रेंड्स, ये सेंटेंस क्वेश्चन वर्ड से प्रारंभ है रिपोर्टेड स्पीच, तो जो कंजक्शन का जो काम करेगा वाट काम करेगा, तो यहाँ पर हो जाएगा वाट। प्यारे बच्चों, अगर ये वाट ना आया होता, यही सेंटेंस हेल्पिंग वर्ब आर से प्रारंभ होता तो हम कंजक्शन इफ या वेदर यूज कर सकते थे, लेकिन यहाँ पर क्वेश्चन वर्ड है तो क्वेश्चन वर्ड को हम यूज करेंगे वाट। यू चेंज करेंगे किसके अनुसार? मी के अनुसार, तो हो जाएगा I. Present continuous tense change into past continuous tense, तो इज एम आर का हो जाएगा वाज वी आर। आई के साथ क्या यूज होता है? Was doing. Okay, doing in these का हो जाएगा दोज, दीज का क्या हो जाएगा? दोज, फिर हो जाएगा डेज। ओके, तो क्या बन गया? They asked me what I was doing in those days. प्यारे बच्चों, यदि क्लास आपको अच्छी लगी है तो लाइक करें, शेयर करें। प्यारे बच्चों, आपको ये फार्मूला याद रखना है जब प्रोनाउंस यूज करना है, फिर मैं बता रहा हूँ, यदि प्रोनाउंस आपको यूज करना है तो आपको फार्मूला एस ओ एन यानी शन बटा एक सौ तेईस याद रखना है, शन बटा एक सौ तेईस याद रखना है। यानी वन का यहाँ पर मतलब है फर्स्ट पर्सन, फर्स्ट पर्सन जो चेंज होता है रिपोर्टिंग वर्ब के सब्जेक्ट के अनुसार, सेकेंड पर्सन जो चेंज होता है रिपोर्टिंग वर्ब के ऑब्जेक्ट के अनुसार, थर्ड पर्सन क्या होता है? No change, third person no change. प्यारे बच्चों, यदि क्लास अच्छी लगी है तो आप लोग कमेंट करिएगा, शेयर करिएगा, लाइक करिएगा। Thank you for watching.